अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ ने भारत के डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर और इसी तरह के अन्य सामाजिक कल्याण कार्यक्रमों की तारीफ की और इसे चमत्कार बताया। आईएमएफ ने पूरी दुनिया को भारत से सीखने की सलाह दी है। इससे पहले कोरोना काल में कैश ट्रांसफर योजना के लिए वर्ल्ड बैंक ने भी भारत की तारीफ की थी। आईएमएफ ने भारत में बहुत सारे तकनीकी नवाचारों की सफलता और नकद हस्तांतरण योजना को सफल बनाने में विशिष्ट पहचान प्रणाली आधार के उपयोग की ओर भी इशारा किया। आने वाले समय में छात्र हायर एजुकेशन के लिए बिना किसी गारंटी के 10 लाख रुपए का लोन ले सकते हैं। केंद्र सरकार जल्द ही एजुकेशन लोन के लिए गारंटी लिमिट को 7.5 लाख रुपए से बढ़ाकर 10 लाख रुपए कर सकती है। सरकार का यह कम बड़ी संख्या में लोन एप्लीकेशन के रद्द होने और मंजूरी मिलने में देरी की बढ़ती शिकायतों के बाद आया है। दुनिया के शीर्ष दो प्रतिशत विज्ञानियों में काशी हिंदू विश्वविद्यालय के चौहत्तर विज्ञानी शामिल हैं। स्टेनफोर्ड विश्वविद्यालय द्वारा प्रतिवर्ष जारी की जाने वाली सूची में इस वर्ष दो विज्ञानी और बढ़ गए हैं। इनमें विश्वविद्यालय मुख्य परिसर के 36, चिकित्सा विज्ञान संस्थान बीएचयू के छह और भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी बीएचयू के 32 विज्ञानी शामिल हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिमाचल प्रदेश को बड़ी सौगात दी है। पीएम मोदी ने देश की चौथी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर शुरू किया। यह ट्रेन दिल्ली से हिमाचल प्रदेश के ऊना जाएगी। वंदे भारत ट्रेन शुरू होने से हिमाचल प्रदेश में पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। देश में ये चौथी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन होगी। पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन नई दिल्ली से वाराणसी रूट पर शुरू हुई थी। इसके बाद नई दिल्ली से कटरा के बीच वंदे भारत ट्रेन चलाई गई। कुछ ही दिन पहले पीएम मोदी ने गांधीनगर से तीसरी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को हरी झंडी दिखाई थी। ये ट्रेन गांधीनगर से मुंबई रूट पर चलती है। रूस और यूक्रेन के बीच छिड़ी सात माह से अधिक की जंग की कीमत समूचे यूरोप को चुकानी पड़ी है। इसकी वजह से आए उतार चढ़ाव के बीच जिस तरह से रूस ने यूरोप को जाने वाली गैस में पहले कमी की और फिर इसको बंद कर दिया, उससे यूरोप की समस्या काफ़ी बढ़ गई। लेकिन अब राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की तरफ से जो बयान आया है वो अपने आप में काफ़ी अहम हो गया है। उन्होंने कहा है कि रूस नॉर्ड स्ट्रीम एक पाइपलाइन के जरिए यूरोप को गैस की सप्लाई करने को तैयार है। अपने बयान में राष्ट्रपति पुतिन ने यह भी साफ कर दिया है कि ये सप्लाई केवल उन्हीं देशों को की जाएगी जिन्होंने गैस की कीमतों पर कैपिंग नहीं की हुई है। उत्तर कोरिया ने एक बार फिर लंबी दूरी वाले दो क्रूज मिसाइलों की टेस्ट फायरिंग की। लॉन्च किए गए प्रोजेक्टाइल का फ्लाइट रेंज करीब 350 किलोमीटर है और इसकी ऊंचाई 90 किलोमीटर है। मिसाइल लॉन्च पर हमला बोलते हुए अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने चेताया कि यदि उत्तर कोरिया इसी राह पर चलता रहा तो इससे केवल उसकी निंदा होगी और उसे वैश्विक मंच पर अलग थलग कर दिया जाएगा।
आज का दिन सुहागिन महिलाओं के लिए काफ़ी खास है। हर साल कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को सुहागिन महिलाएँ पति की लंबी आयु, सौभाग्य, सुखी वैवाहिक जीवन के लिए निर्जला व्रत रखती हैं। इस व्रत को करवा चौथ के नाम से जानते हैं। इस दिन महिलाएँ निर्जला व्रत रखकर भगवान शिव, माता पार्वती और चंद्रदेव की पूजा करती हैं। अपनी वापसी के दौरान उत्तर प्रदेश में काफ़ी कहर बरपाने वाले मानसून से उत्तर प्रदेश को करीब एक हफ़्ते बाद बड़ी राहत मिली है। उत्तर प्रदेश में बीते एक हफ़्ते तक बेमौसम लगातार वर्षा ने काफ़ी कहर बरपाया। लगातार बारिश से नदियों का जलस्तर बढ़ा और एक दर्जन से अधिक ज़िले बाढ़ की चपेट में हैं। इस दौरान आसमान से गिरी बिजली और वर्षा के कारण पुराने भवनों के गिरने से भी काफ़ी जनहानि हुई। आज मौसम साफ़ है, बादलों का कहीं पर भी डेरा नहीं है और धूप से लोगों को काफ़ी राहत भी मिल रही है। उत्तर प्रदेश सरकार ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट जीआईएस तेईस के लिए व्यवस्थाओं को और पारदर्शी बनाने जा रही है। इन्वेस्टर्स समिट से पहले योगी सरकार पहली बार ऐसे दो पोर्टल लॉन्च करने जा रही है कि निवेशकों को न सरकारी दफ्तर के चक्कर काटने पड़ेंगे और न ही अधिकारियों की मनुहार की ज़रूरत होगी। पोर्टल पर ही एमओयू यानी समझौता करार हो जाएगा और पोर्टल पर ही संबंधित नीति में प्रस्तावित इंसेंटिव और अन्य छूट भी मिल जाएगी। पोर्टल की मुख्यमंत्री कार्यालय सहित अन्य वरिष्ठ अधिकारियों द्वारा निगरानी की जाएगी।